आज मुझे यहां अमंत्रित किया गया है तो हमारी कर्विता का शीर्चक है 102 नौट आट कि यह कैसी कहानी है यह कैसी कहानी है कि यह कैसी कहानी है जहां बेटा तो बुड़ा है और भाब पर्चाई जवानी है कि जीवर को सालों से नहीं अपने खुष्नुमा तरीके से जीता यूंग यूगा करता है और भाब फुटबल खेलते हुए मस्ति से जीता है कमाल की बात है कि ब्रिद आस्रम में बाप को नहीं बेटे को जाना है मस्ति भरा है जीवन उसका मत सोचो की उल्टा जमाना यह कैसा बाप है जो बेटे को अपनी बेवी के लिए लव लेटर लिखवाता है बारश में उसके साथ भीगता उसको नाचना है उसको विश्व में सबसे उम्रदराज होने का रिकॉर्ड तोड़ना है उसको विश्व में जीवन में मुस्कुराना नहीं छोड़ना बहुत बहुत धन्यवाता है आगे सुनिए यह अंतिमपद है कि जब अउलाद नालायक निकले तो उससे भूल जाना चाहिए और सिर्फ उसका बच्पन याद रखना चाहिए और यह फिर से सुनिए इसको कि जब अउलाद नाला नालायक निकले तो उसे भूल जाना चाहिए और सिर्फ उसका बच्पन याद रखना चाहिए बाप कितना भी कठोर बोले उसका दिल दरिया है यह बच्चों को याद रखना चाहिए